नमस्कार शिक्षार्थियों NIOS के स्टूडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम भारतीय दर्शन कोड तीन सौ सैंतालीस पुस्तक दो के अध्याय तेरह ADHYASLAKSHANA VICHAR के भाग दो पर चर्चा कर रहे हैं। अभी तक हमने जाना कि अद्वैत वेदांत में अध्यास सिद्धांत की क्या आवश्यकता है, अध्यास शब्द का अर्थ क्या है, अध्यास के लक्षण कितने माने गए हैं, कौन सा लक्षण उन सब लक्षणों में सर्वश्रेष्ठ लक्षण है, अध्यास और अध्यारोप दोनों समान हैं और दोनों में किस प्रकार से ब्रह्म को जगत के रूप में परिवर्तित दिखाया गया है। अब हम जानने जा रहे हैं कि अध्यास के कितने भेद हैं, अध्यास का परिणाम क्या है, लौकिक तथा शास्त्रीय व्यवहार का आध्यासिकत्व कैसे होता है। तो हम चर्चा करते हैं अध्यास के भेदों पर। हमने बताया था कि आचार्य शंकर ने ब्रह्मसूत्रों पर भाष्य करने से पूर्व एक प्रस्तावना दी जिसका नाम था अध्यास भाष्य, और उस अध्यास भाष्य में एक शब्द उन्होंने प्रयोग किया, अहमिदम ममेदम। अहमिदम ममेदम नैसर्गिकोयम लोक व्यवहार है सत्यानृते मिथुनीकृत्य अहमिदम ममेदम नैसर्गिकोयम लौकिक व्यवहार है, लोक व्यवहार है। अर्थात सत्य और असत्य, आत्म और अनात्म, इन दोनों तत्वों को मिथुनीकृत्य मिला करके अहमिदम मैं यह हूँ, ममेदम मेरा यह है, इस प्रकार से यह लोक व्यवहार चलता है और यही अध्यास है। इन दोनों पदों को लेकर के टीकाकारों ने अध्यास के भेदों पर चर्चा की है। अध्यास दो प्रकार का होता है मूल रूप में, एक होता है अर्थाध्यास और एक होता है ज्ञानाध्यास। अर्थाध्यास, अर्थ अर्थात विषय का अध्यास। जब एक विषय का दूसरे विषय के रूप में अध्यास होता है तो हम उसे कहते हैं अर्थाध्यास। जैसे रस्सी का सर्प के रूप में जो अध्यास है वह अर्थाध्यास है। यहाँ पर रस्सी और सर्प दोनों विषय हैं, दोनों ज्ञान नहीं है, दोनों विषय हैं, इसलिए हम इसको कहते हैं अर्थाध्यास। इसी प्रकार आत्मा का जीव के रूप में जो अध्यास है उसको हम कहते हैं अर्थाध्यास। इसको हम विषयाध्यास भी कहते हैं क्योंकि दोनों ही विषय हैं, दोनों ज्ञान नहीं है। इसलिए जब एक विषय का दूसरे विषय के रूप में अध्यास होगा तो हम उसको कहते हैं अर्थाध्यास। दूसरा इसका भेद है ज्ञानाध्यास। जब एक विषय का दूसरे विषय में अध्यास हो जाता है, अर्थाध्यास हो जाता है, तब उससे संबंधित जो ज्ञान होता है, जो व्यवहार होता है, उसको हम कहते हैं ज्ञानाध्यास। उदाहरण के लिए जब हमने रस्सी को अंधेरे में सर्प समझ लिया तो रस्सी का सर्प के रूप में जो अध्यास है, वो तो गया अर्थाध्यास, विषयाध्यास। पर जब उसको देख करके हमको भय लगना शुरू हो गया और तदनुरूप हम व्यवहार करना शुरू कर दिया, हमारा बीपी हाई होने लग गया that is called ज्ञानाध्यास। तद विषयक व्यवहार, ज्ञानाध्यास है। रत्नप्रभा में कहते हैं तद विषयो व्यवहारो अभिमान इति ज्ञानाध्यासो दर्शित है। इसी प्रकार जब ब्रह्म का जीव के रूप में ज्ञान होता है, तब वह ज्ञाता करता और भोक्ता बन जाता है। यानी अर्थाध्यास ही ज्ञानाध्यास का कारण है। पहले विषयाध्यास होता है, फिर ज्ञानाध्यास होता है। पहले ब्रह्म पर जीव का अध्यास होता है, पहले रस्सी पर सर्प का अध्यास होता है, फिर उसके पश्चात भय लगना, ज्ञाता कर्ता भोक्ता बनना, यह जो व्यवहार है, तदविषयक जो व्यवहार है, इस व्यवहार को हम कहते हैं ज्ञानाध्यास। भामतीकार ने अध्यास दो भेदों पर चर्चा की है। हमने बताया था कि अद्वैत वेदांत के दो प्रस्थान बड़े प्रसिद्ध हैं, एक भामती प्रस्थान और एक विवरण प्रस्थान। जो दो भामती प्रस्थान है, वो वाचस्पति मिश्र का है। यहाँ अध्यास के दो भेदों पर चर्चा की गई है, एक है अहंकाराध्यास और एक है ममकारा अध्यास। अहंकाराध्यास, अहम प्रत्यय अंतःकरण का आत्मन में जो अध्यास है वो अहंकाराध्यास है। अहम प्रत्यय क्या है? जिसमें अहम इस प्रकार की वृत्ति जागृत हो गई है। मन, बुद्धि, चित्त, अहंकार, इसको हम अंतःकरण कहते हैं। और जब इसमें मैं इस प्रकार की वृत्ति उदय हो जाती है, तब उसको कहते हैं अहम प्रत्यय अंतःकरण। और जब इसका आत्मा में अध्यास होता है तो हम उसको कहते हैं अहंकार अध्यास। और ऐसा होने पर वो क्या करता है? ज्ञाता और भोक्ता जीव बन जाता है। अंतःकरण प्रचार साक्षिणी प्रत्यगात्मनि अध्यक्ष कर्तृत्व भोक्तृत्व उपाधि थी। अर्थात अंतःकरण और आत्मन जो है वो दोनों मिलकर के ज्ञाता कर्ता और भोक्ता बन जाते हैं। इसी को हम धर्म अध्यास कहते हैं। धर्म अध्यास मतलब धर्मी प्लस अध्यास। दो धर्मियों का अर्थात अंतःकरण और आत्मन का जो अध्यास है वो अहंकाराध्यास है। इसमें व्यक्ति स्वयं को कर्ता और भोक्ता समझना शुरू कर देता है। दूसरा अध्यास जो भामतीकार ने बताया है वो है ममकाराध्यास। अर्थात देह के धर्मों का आत्मा में जो अध्यास है उसको हम कहते हैं ममकाराध्यास। ममकार मतलब मेरा, अहंकार मतलब मैं। एक तो होता है अहम, मैं, मेरा शरीर, और इस शरीर से संबंधित जो धर्म है पुत्र पत्नी आदि, उसको हम कहते हैं ममकार। तो यह ममकाराध्यास है, देह के पुत्र पत्नी आदि का आत्मा में अध्यास होता है। यह मेरा पुत्र, मेरी पत्नी, इस प्रकार का व्यवहार व्यक्ति करने लग जाता है, इसको हम कहते हैं ममकाराध्यास। आचार्य शंकर ने अध्यास भाष्य में इस संदर्भ में कहा है, पुत्र भार्यादिषु सकलेषु विकलेषु वा अहमेव सकलो विकलः वेति बाह्य धर्मान आत्मनि अध्यवश्यति। अर्थात पुत्र सफल होता है, पुत्र आईएएस बन गया तो मैं भी सफल हो गया, मैं भी आईएएस बन जाता हूँ। पुत्र के मरने पर आदमी स्वयं ही आत्महत्या करने लग जाता है। तो ये आप जो समझ रहे हो कि देह के धर्मों का आत्मा में अध्यास होता है, इसको हम कहते हैं धर्माध्यास। तो हमने भामतीकार के अनुसार दो प्रकार के अध्यास की चर्चा की, अहंकार अध्यास की और एक की ममकार अध्यास की। अहंकार अध्यास जो है वो धर्मी का अध्यास है और ममकार अध्यास जो है वो धर्म का अध्यास है। अहंकार अध्यास में अंतःकरण के धर्मों का आत्मा में अध्यास होता है और ममकार अध्यास में देह के धर्मों का आत्मा में अध्यास होता है। तो एक में तो ज्ञाता कर्ता भोक्ता जीव समझने लग जाता है और दूसरे में जीव के जो धर्म है उसको ही अपना मानने लग जाता है, जबकि इन दोनों से ज्ञातृत्व, कर्तृत्व, भोक्तृत्व, साथ ही पुत्र, पत्नी इत्यादि से व्यक्ति का कोई संबंध नहीं है, परंतु अहंकाराध्यास और ममकाराध्यास के माध्यम से मनुष्य इस जीव में, इस संसार में बंधन को प्राप्त होता है। एक और अध्यास के भेद माने गए हैं। अध्यास के पुनः दो प्रकार के भेद हैं। एक है तादात्म्य अध्यास और एक है संसर्गाध्यास। तादात्म्य अध्यास का मतलब है कि अनात्म वस्तु का आत्म वस्तु में अभेद का आरोप। तादात्म्य, दोनों में भेद करना अत्यंत कठिन हो जाता है। अनात्म वस्तु अनात्म वस्तु क्या है? अहंकार। और आत्म वस्तु आत्मा अर्थात चेतन। तो जब अनात्म और आत्म वस्तु का जो अभेद है उसको हम कहते हैं तादात्म्य अध्यास। और तब मनुष्य अपने आप को क्या समझने लग जाता है? जीव समझने लग जाता है। मनुष्य हम, मैं मनुष्य हूँ, इस प्रकार का जो ज्ञान है वो तादात्म्य अध्यास के कारण होता है। अहमिदम इत्यनेन मनुष्यो हम तादात्म्यो दर्शित है। हमने अभी बताया था कि आचार्य शंकर ने जो अहमिदम ममेदम ये जो दो शब्द प्रयोग किए हैं उसके आधार पर ही टीकाकारों ने अहं अध्यास के भेद बताए हैं। तो यहाँ पर जब पहला है कि अहमिदम, मैं यह हूँ, मैं मनुष्य हूँ, इस प्रकार का जब ज्ञान होता है तो हम इसको कहते हैं तादात्म्य अध्यास। क्यों? क्योंकि इसमें अहम अहंकार और आत्मा में तादात्म्य हो जाता है, जिससे यह ज्ञान होता है कि मैं मनुष्य हूँ। दूसरा होता है संसर्गाध्यास। अनात्म वस्तु का आत्म वस्तु में जो भेद परक अध्यास है, अर्थात देह इंद्रिय आदि का आत्म वस्तु में जो अध्यास है उसको हम कहते हैं संसर्गाध्यास। ममेदम इति संसर्गाध्यास है, मेरा शरीर। अब यहाँ पर आत्मा और शरीर दोनों भेद, दोनों में भेद है, वो हमको साफ दिखाई दे रहा है, दोनों में भेद है। तो इस प्रकार का जो अध्यास है उसको हम कहते हैं संसर्गाध्यास। दोनों में क्या अंतर है? तादात्म्य अध्यास में आत्म और अनात्म में अभेद होता है, मैं मनुष्य हूँ। और संसर्गाध्यास जो है उसमें आत्म और अनात्म वस्तु में भेद दिखाई देता है। जैसे मेरा शरीर मेरा पुत्र, तो यहाँ पर आत्मा अलग है, शरीर अलग है, मेरा पुत्र पुत्र अलग है, मेरा अर्थात आत्मा अलग है, पर मैं मनुष्य हूँ। इसमें भेद कर पाना बड़ा कठिन है, क्योंकि यहाँ पर अंतःकरण के धर्मों का ही, अहंकार का ही आत्मवस्तु में तादात्म्य होता है। तो तादात्म्य अध्यास ही संसर्गाध्यास का कारण है। अध्यास पुनः दो प्रकार का होता है, एक होता है सोपाधिक अध्यास और एक होता है निरुपाधिक अध्यास। तो जो सोपाधिक अध्यास है वो है जिस अध्यास का कारण कोई उपाधि है।
जैसे द्विचंद्र दर्शन में अंगुलीय व्यापार उपाधि, कहने का मतलब है कि ऐसा अध्यास जिसका कारण कोई उपाधि हो, उसको हम कहते हैं सोपाधिक अध्यास। जैसे आपने कभी चंद्रमा को देखा और चंद्रमा को देखते समय आपने अपनी अंगुली से इस प्रकार से किया, जब इस प्रकार से आप करते हो तो आपको एक ही वस्तु दो वस्तु के रूप में दिखाई देती है है ना? तो आपको दो प्रकार के चंद्रमा वहाँ दिखाई दे रहे हैं इस प्रकार से करने पर। तो ये अंगुलीय व्यापार जो है, ये यहाँ पर उपाधि हो गई द्विचंद्र दर्शन में। तो उसी प्रकार जो है ब्रह्म और जो जीव है, यह अध्यास है, यह सोपाधिक अध्यास है और यहाँ पर उपाधि है अविद्या। अविद्या के कारण ही आपको ब्रह्म और जीव में भेद दिखाई देता है और उपाधि के नाश होने पर यह अध्यास निवृत्त हो जाता है, अर्थात अविद्या के हटने पर जीव मुक्त हो जाता है, क्योंकि उसको जीव और ब्रह्म के एक एक का ज्ञान हो जाता है। यानी जब आप अंगुली से इस प्रकार से अपनी आंख को करते हैं तो आपको दो प्रकार के चंद्रमा दिखाई दे रहे हैं, और जो ही आपने अपनी अंगुली हटाई तो आपको एक ही चंद्रमा दिखाई देना शुरू हो जाता है। उसी प्रकार अविद्या के आने पर जीव और ब्रह्म दो हो जाते हैं, ये उपाधि अविद्या, और जो ही यह इस उपाधि का नाश हुआ तो आपको जीव और ब्रह्म दोनों में से एक का ही ज्ञान, दोनों एक ही आपको लक्षित होना शुरू हो जाते हैं। इसीलिए तदेक्य प्रमेयगता अज्ञान निवृत्ति ही यह अद्वैत वेदांत का प्रयोजन है कि जीव और ब्रह्म के ऐक्य में जो प्रमुख बाधक है अज्ञान, उसकी निवृत्ति किया जाना चाहिए। आचार्य शंकर स्वयं कहते हैं अध्यास भाष्य में, अश्या अनर्थ हेतु प्रहाणाय सर्वे वेदांता आरभ्यन्ते, कि इस अनर्थ के हेतु का नाश करना अत्यंत आवश्यक है, इसी के लिए समस्त वेदांत प्रारंभ होते हैं। दूसरा जो इसका भेद है वह निरुपाधिक अध्यास, अर्थात जिस अध्यास का कोई उपाधि नहीं होती। उदाहरण के लिए आप बीच पर जा रहे हैं और आपने शुक्ति को देखकर उसको चांदी समझ लिया, सीप को देखकर आपने चांदी समझ लिया। अब यहाँ पर तो आपका जो आपकी आंखों का दोष हो सकता है या आपका अज्ञान हो सकता है कि आपने उसको सीप को देखकर चांदी का ज्ञान प्राप्त कर लिया, तो यहाँ पर जो है ना उपाधि नहीं है। उसी प्रकार आपने अंधकार को में गए आप और अंधकार में आपने रस्सी को देखकर सर्प का जो ज्ञान किया, तो ये वाला जो भ्रम किया, ये वाला जो अध्यास है, ये अध्यास बिना किसी उपाधि के है, इसलिए इस अध्यास को हम कहते हैं निरुपाधिक अध्यास। और इस अध्यास का नाश अधिष्ठान के ज्ञान से होता है, अर्थात अधिष्ठान का मतलब है कि जो वस्तु जिसको देखकर आपको भ्रम हो रहा है, उस वस्तु को जब आप जान लेंगे तो आपके भ्रम का नाश हो जाएगा। उदाहरण के लिए अभी मैंने बताया था कि आप बीच पर जा रहे हैं, आप तट पर, समुद्र तट पर जा रहे हैं और वहाँ पर आपने सीप को देखकर जो है ये देखा कि ये तो चांदी है, पर जो ही आपने सीप को हाथ में उठा लिया तो आपको ये पता लग गया ये चांदी नहीं, ये तो सीप है। नेदम रजतम शक्तुरी शुक्तिरियम, ये तो शुक्ति है, ये तो चांदी है ही नहीं। इसी प्रकार आपको जब अंधकार में रस्सी को देखकर सर्प का भ्रम हो रहा था तो आप डर रहे थे, पर आपने थोड़ी हिम्मत करके जब रस्सी को पकड़ लिया तो सर्प का जो भ्रम था उसका नाश हो गया। तो यह जो अध्यास है इस अध्यास का नाश अधिष्ठान के नाश से हुआ था और जो पुराना जो सोपाधिक अध्यास था उसमें उपाधि के नाश से ही ही सोपाधिक अध्यास का नाश होता है। अर्थात अविद्या की निवृत्त हो जाने पर ब्रह्म और जीव और ब्रह्म के ऐक्य का ज्ञान हो जाता है। अब अध्यास का क्या परिणाम है? अध्यास हो गया, आत्मवस्तु का अनात्मवस्तु में अध्यास हो गया, तब फिर क्या हुआ? तो उससे क्या होता है कि समस्त जागतिक व्यवहार अध्यास का ही परिणाम है। जैसा भाष्यकार कहते हैं, तम एतम अविद्याख्यम आत्मन अनात्मनो इतरेतर अध्यासम पुरस्कृत्य सर्वे प्रमाण प्रमेय व्यवहारा लौकिका वेदिकाश्च प्रवृत्ताः सर्वाणि च शास्त्राणि विधि प्रतिषेध मोक्षपराणि। अर्थात इस आत्म और अनात्म के अध्यास को पुरस्कृत्य, आत्म और अनात्म के अध्यास को आधार करके ही समस्त प्रमाण प्रमेय व्यवहार जो है तथा लौकिक और वैदिक जो शास्त्रीय व्यवहार है वो समस्त इसी से ही प्रवृत्त होते हैं। अध्यास का ही परिणाम है लोक व्यवहार और शास्त्रीय व्यवहार। यहाँ व्यवहार को दो भागों में बांटा गया है। एक बताया गया है लोक व्यवहार, अर्थात जो ज्ञान प्रक्रिया है वो अध्यास पर आधारित है। दूसरा शास्त्रीय व्यवहार, वह भी अध्यास पर आधारित है। शास्त्रीय व्यवहार दो प्रकार का होता है, कर्मशास्त्रीय व्यवहार और मोक्ष शास्त्रीय व्यवहार। पहले हम लोक व्यवहार पर चर्चा करते हैं। हमारा इस संसार में जो भी व्यवहार है वो ज्ञान प्रक्रिया पर आधारित है। अर्थात जैसे आपने घड़े को जाना, तो संसार में आप घड़े को तब जानोगे जब इसके पहले की एक कॉग्निटिव प्रोसेस होगी, एक ज्ञान प्रक्रिया होगी। और ये जो सारी कॉग्निशन प्रोसेस है, ये सारी कॉग्निशन प्रोसेस अध्यास पर आधारित है। देखिए, जब हम किसी भी चीज़ को जानेंगे तो उसमें चार चीज़ें होंगी। कौन कौन सी? प्रमाता प्रमाणम प्रमेयम प्रमिति रीति चतस्रसु विधासु तत्वम परिसमाप्यते। अर्थात एक तो होगा प्रमाता, एक होगा प्रमाण, एक होगा प्रमेय और एक होता है प्रमिति। देखिए, प्रमाता मतलब नोअर। आपको जब किसी वस्तु का ज्ञान होता है, जैसे घड़े को आप देख रहे हो, तो आप प्रमाता हो, जीव प्रमाता है। प्रमाण, प्रमाण क्या है कि आँख के माध्यम से आप देख रहे हो, प्रत्यक्ष आदि, वो प्रमाण है। एक होता है प्रमेय, प्रमेय मतलब घट, घट जो है वो प्रमेय है। और एक जब इन सबको जानने के बाद जो ज्ञान होता है उसको हम कहते हैं प्रमिति या प्रमा। तो ये जो है प्रमाता, प्रमाण, प्रमेय और प्रमिति, ये चारों अध्यास पर आधारित है। आप इस रेखा चित्र में देखिए कि प्रमाता जो है उसी पर ये सारी चीजें आधारित है। यदि घड़ा सामने है, आपके पास आँख भी है, आपके पास घड़ा भी है और आपके पास सब कुछ है, पर एक प्रमाता यदि आपके पास नहीं है तो यह समस्त ज्ञान प्रक्रिया व्यर्थ है। और प्रमाता कौन होता है? अविद्यावान आत्मन, अर्थात ऐसा आत्मतत्व जो अविद्या के साथ मिलकर जीव बन गया है, क्योंकि विशुद्ध चैतन्य जो है वो तो प्रमाता हो ही नहीं सकता। इसीलिए प्रमाता पर ही ये सारी चीजें, प्रमाण, प्रमेय, प्रमिति, ये तीनों चीजें इसी पर ही आधारित है। इसलिए समस्त जो लोक व्यवहार है वो सब जो ज्ञान प्रक्रिया है वो अध्यास का ही परिणाम है।
एक हमने बताया था कि जो अध्यास का जो परिणाम है, उसमें दो चीज़ें आती है। एक तो आती है लोक व्यवहार और एक आता है शास्त्रीय व्यवहार। यह शास्त्रीय व्यवहार भी दो भागों में विभाजित है। एक है कर्मशास्त्रीय व्यवहार और एक है मोक्ष शास्त्रीय व्यवहार। जो कर्मशास्त्रीय व्यवहार है, इसमें आता है कर्मकांड, पूर्व मीमांसा शास्त्र का कर्मकांड। ब्राह्मणों ये जैत इत्यादि शास्त्राणि आत्मनि वर्णाश्रम वय अवस्थादि विशेषाध्यासमाश्रित्य प्रवर्तन्ते। अर्थात जो कर्मकांड है, जैसे आप कोई यज्ञ कर रहे हैं तो वह जो यज्ञ है वो भी अध्यास पर आधारित है, अज्ञान पर आधारित है। इसमें क्या होता है कि जो कर्मशास्त्रीय व्यवहार होता है, उसमें आत्मा में वर्ण, आश्रम, आयु और अवस्था का अध्यास होता है और वैसा होने पर ही कर्मशास्त्रीय व्यवहार होता है। हमने क्या बताया कि आत्मा में वर्ण, आश्रम, वय और अवस्था का अध्यास होता है। अब हम एक एक को देखते हैं, जैसे वर्णाध्यास। राजा राजसूयेन स्वराज्य कामो यजेत, कि राजा जो है ना, वो राजसूय यज्ञ से अपने स्वराज्य को प्राप्त करे। अब यहाँ पर राजा का अर्थ क्षत्रिय, अतः क्षत्रिय वर्ण का अभिमानी पुरुष राजसूय कर्म का अधिकारी है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि क्षत्रिय जो वर्ण है उसका अध्यास हो गया अभिमानी पुरुष राजा में। इसी प्रकार आश्रमाध्यास, गृहस्थ सदृशीम भार्या विंदेत, अर्थात गृहस्थ जो है ना वो सुंदर भार्या का वर्ण करे। अब यहाँ पर क्या हो रहा है कि जो गृहस्थ है वहाँ पर उस गृहस्थ आश्रम का आत्मा में अध्यास हो गया, तभी तो वो सुंदर भार्या का वर्ण करेगा। संन्यासी के लिए भार्या का क्या प्रयोजन। इस प्रकार आश्रम जो है उसका भी अध्यास आत्मा में हुआ है। तीसरा है वयोध्यास, अर्थात आयु का अध्यास आत्मा में हो जाता है। जैसे केश कृष्णो अग्निनाददीत, अर्थात काले केश वाला युवक अग्न्याधान करे, सफेद केश वाला नहीं कर सकता, तो यहाँ पर काले केश जो है आयु, अर्थात जो युवा है वही अग्न्याधान करे, तो आयु का अध्यास आत्मतत्व में हो गया। इसी प्रकार अवस्था अध्यास है अप्रतिसमाधे व्याधि नाम जलादि प्रवेशेन प्राणत्याग है, जिसकी व्याधि असाध्य है उसे जलादि में प्रवेश करके प्राण त्याग देना चाहिए। अब यहाँ पर असाध्य रोग अवस्था का अध्यास है, यानी असाध्य रोग की अवस्था में व्यक्ति को जलादि में प्रवेश करके अपने प्राण त्याग देने चाहिए। तो यहाँ पर जो अवस्था है उसका अध्यास आत्मतत्व में हो गया। इस प्रकार वर्ण, आश्रम, आयु और अवस्था इनका अध्यास जो है वो आत्मतत्व में होता है और तदनुरूप कर्मशास्त्रीय व्यवहार जीव करने लग जाता है। तो इस प्रकार कर्मशास्त्रीय व्यवहार अध्यास का परिणाम है। अब हम करते हैं चर्चा मोक्षशास्त्रीय व्यवहार पर। वेदांत शास्त्र भी अविद्या विषयक है, क्योंकि जब आध्यासिक प्रमातृत्व ही नहीं आएगा तो वेदांत के अर्थ का अधिगम कैसे होगा। वाचस्पति मिश्र कहते हैं, एवं वेदांता अपि अविद्यावत पुरुष विषया एव नहीं प्रमात्राधिकृत विभागादृते तदर्थाधिगम है। अभी हमने देखा कि लोक व्यवहार तो अध्यास पर आधारित है ही, कर्मशास्त्रीय व्यवहार जो है वो भी अध्यास पर आधारित है। पर जो क्या मोक्ष शास्त्रीय व्यवहार है जिसमें जीव ब्रह्म के ऐक्य का ज्ञान प्राप्त करने जा रहा है, इस संसार से मुक्त होने का प्रयास कर रहा है, तो क्या वह मोक्ष शास्त्रीय व्यवहार जो है क्या वह भी अध्यास पर आधारित है?
तो आचार्य शंकर कहते हैं, अद्वैत वेदांत कहता है कि जो मोक्ष शास्त्र का व्यवहार है, वो भी अध्यास पर आधारित है। क्योंकि मोक्ष शास्त्र में कौन इंटरेस्टेड है? मोक्ष शास्त्र को कौन जान, जानना चाहता है? मुक्त जीव नहीं जानना चाहता, बद्ध जीव ही जानना चाहता है। और बद्ध जीव कौन होता है? अध्यास का ही परिणाम है। जीव अपने आप को जब तक ज्ञाता करता नहीं समझेगा, ज्ञाता ज्ञातृत्व जब तक जीव में नहीं आएगा, तब तक वह मोक्ष शास्त्र की ओर उन्मुख नहीं होगा। न ही प्रमात्राद विभागादृते, प्रमात्रादि विभागादृते तदर्थाधिगम है कि प्रमाता ही जब नहीं होगा, तब वेदांत विषयक मोक्ष शास्त्रीय व्यवहार का क्या प्रयोजन है? इसलिए प्रमाता जो है वही ब्रह्म को जानना चाहता है, वही वेदांत को जानना चाहता है। इसलिए मोक्ष शास्त्रीय व्यवहार जो है वह भी अध्यास पर आधारित है। अब प्रश्न यह उठता है कि जब कर्मशास्त्रीय व्यवहार जो है वो भी अध्यास पर आधारित है, लोक व्यवहार है वह भी अध्यास पर आधारित है, और मोक्ष शास्त्रीय व्यवहार भी अध्यास पर आधारित है, अर्थात अज्ञान पर आधारित है, तो फिर वेदांत को पढ़े ही क्यों? तो जब सभी में समानता है, मोक्षशास्त्रीय व्यवहार कर्मशास्त्रीय व्यवहार में कोई अंतर ही नहीं है, अर्थात कर्मकांड में और ज्ञानकांड में कोई अंतर ही नहीं, तो ज्ञानकांड जाने क्यों, वेदांत क्यों पढ़े? कोई भी अविद्या विषयक शास्त्र पढ़ा जा सकता है, इसीलिए नहीं पढ़ा जा सकता। इसका उत्तर देते हैं भामतीकार कि वह अविद्यावान पुरुष को अपने पावन उपदेशों के द्वारा सकल आध्यात्मिक परिच्छेदों से निकालकर अपने शुद्ध बुद्ध मुक्त स्वभाव में व्यवस्थापित कर देते हैं। ते तु अविद्यावंतम अनुशासंतो, कि वे अद्वैत वेदांत, वह वेदांत जो है वो अविद्यावान पुरुष को क्या करते हैं, अपने पावन उपदेशों के द्वारा सकल आध्यात्मिक निर्मृष्ट निखिल अविद्यम अनुशिष्टम स्वरूपे व्यवस्थापयन्ति, उसमें समस्त जो आध्यात्मिक परिच्छेदों से निकालकर शुद्ध बुद्ध मुक्त स्वभाव में उसको व्यवस्थापित कर देते हैं। बस एतावानेशाम विशेष है, इतना ही मोक्ष शास्त्रीय व्यवहार का कर्मशास्त्रीय व्यवहार से विशेष है, अंतर है। अन्यथा तो कर्मशास्त्रीय व्यवहार और मोक्षशास्त्रीय व्यवहार दोनों ही अध्यास का परिणाम है, दोनों ही अध्यास पर आधारित हैं। पर जहां कर्मशास्त्र आपको स्वर्ग प्रदान करता है और पुनः इस संसार के बंधन में आपको भेज देता है। भारतीय ज्ञान परंपरा में स्वर्ग को बहुत उत्कृष्ट वस्तु नहीं माना गया है, क्योंकि आपको भोग करने के पश्चात पुनः इस जगत में आना पड़ता है। क्षीणे पुण्य मर्त्य लोकम विसंति, भगवान कृष्ण स्वयं कहते हैं। अर्थात आपको कर्मशास्त्री व्यवहार अध्यास में ले जाएगा और पुनः आपको पुनरपि जननम पुनरपि मरणम पुनरपि जननी जठरे शयनम, पुनः पुनः जीव जन्म लेना पड़ेगा। पर अध्यास पर आधारित जो मोक्ष शास्त्र है वो आपको अपने शुद्ध बुद्ध मुक्त स्वभाव में स्थापित करके आध्यात्मिक परिच्छेदों से निकाल करके आपको मुक्त कर देगा। यह मोक्ष शास्त्रीय व्यवहार का कर्मशास्त्रीय व्यवहार से अंतर है। शेष तो बस वही है कि जो लोक व्यवहार है और कर्मशास्त्रीय व्यवहार है और जो मोक्षशास्त्रीय व्यवहार है वह समस्त अध्यास पर आधारित है। इस प्रकार हमने जाना कि अध्यास के भेद कितने हैं, अध्यास का लौकिक व्यवहार में क्या उपयोग है, कर्मशास्त्रीय व्यवहार में क्या उपयोग है, मोक्षशास्त्रीय व्यवहार में क्या उपयोग है। और जो कर्मशास्त्रीय व्यवहार है और मोक्षशास्त्रीय व्यवहार है, दोनों अध्यास पर आधारित होने के बाद भी मोक्षशास्त्रीय व्यवहार किस प्रकार व्यक्ति को अपने शुद्ध बुद्ध मुक्त स्वभाव में स्थापित करके उसकी मुक्ति करता है।
मैं आशा करता हूँ कि सभी शिक्षार्थी अध्यास के भेदों को और अध्यास के परिणामों को भली प्रकार, सम्यक प्रकार जान गए होंगे। इसी आशा के साथ हार्दिक धन्यवाद।